Hello friends, recipe for beginners में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Panchmel dal. के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम मूंग दाल 100 ग्राम चने की दाल 100 ग्राम मसूर दाल 100 ग्राम उड़द की दाल 100 ग्राम अरहर की दाल। सभी को बराबर मात्रा में लेके धुल के आधे घंटे के लिए भिगो देना है। अब हम 10-12 कलियाँ लहसुन की ले लेंगे, एक इंच अदरक का, दो तीन हरी मिर्च और दो बड़े प्याज को बारीक काट लेंगे। दो तीन चम्मच पानी डाल के अदरक लहसुन मिर्चा का पेस्ट बना लें। कुकर गर्म करके उसमें तीन चार चम्मच घी डाल लेंगे। घी जब गर्म हो जाए तो उसमें एक टीस्पून जीरा डाल लेंगे। जीरा के चटक जाने के बाद उसमें दो सूखे लाल मिर्च, दो तेज पत्ता, बारीक कटे हुए प्याज डालकर अच्छी तरह से ब्राउन होने तक भुनें। अब हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब इसमें लहसुन मिर्चा अदरक का पेस्ट डालेंगे और अच्छी तरह से भुनेंगे। दो तीन चम्मच धनिया पाउडर डाल लें, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और अपनी भिगोई हुई दाल का पानी निकाल कर डालें और अच्छी तरह से भुनें। तीन चार मिनट भुनने के बाद इसमें एक से डेढ़ लीटर पानी डाल लें, स्वाद अनुसार नमक डाल लें, एक चम्मच गरम मसाला डालकर कुकर को बंद कर दें और मध्यम आंच पर तीन चार सीटी लगने तक पकाएँ। अब हमारा दाल तैयार है। इसमें नींबू का रस और कटी हुई धनिया पत्ती डाल लें और अच्छी तरह से मिला के गर्म गर्म सर्व करें। ये दाल रोटी चावल किसी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें।